नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अतीत स्वागत करता हूँ आपका हमारे यूट्यूब चैनल APNA GARDEN में। दोस्तों, ये kundru का प्लांट है जिसे हम Tindora के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा इसे अंग्रेजी में जो है Ivy Gourd के नाम से जाना जाता है। इसे साल भर लगाया जा सकता है और इसको लगाने का जो पीक सीज़न होता है वो गर्मियों का और बरसातों का मौसम जो है उसे सबसे अच्छा माना जाता है। इसे हम सीड के माध्यम से लगा सकते हैं और कटिंग के माध्यम से। ये जो प्लांट मैंने लगाया है ये कटिंग के माध्यम से लगाया है। आप देख पा रहे हैं ये मोटी वाली जो स्टेम है साथ में ये पुरानी कटिंग है और साइड से यहाँ से एक नई शूट निकली थी जिसको मैंने ऊपर को ग्रो करने दिया। इसको हम सीड के माध्यम से लगा सकते हैं। सीड के माध्यम से लगाने के लिए इसके हमें पके हुए जो है फल चाहिए, उसके बीजों को हम इस्तेमाल करके इनको ग्रो करते हैं। इसको स्टेम से लगाने के लिए हमें जो है कम से कम 10-12 इंच की जो है कटिंग चाहिए और जो उसकी लकड़ी हो, जो मतलब कटिंग है, सेमी हार्डवुड होनी चाहिए, यानी कि ना वो ज़्यादा सख्त होनी चाहिए ना ही ज़्यादा हरी या नरम होनी चाहिए। इसके अलावा उसकी जो थिकनेस है वो डेढ़ से दो सेंटीमीटर की हो तो बहुत अच्छा है, तो जल्दी अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। यहाँ पर जो ये एक ऑरेंज कलर का फ्रूट देख रहे हैं, ये पका हुआ फ्रूट है और इन्हीं के बीजों के माध्यम से हम इनको ग्रो करते हैं, इस प्लांट को ग्रो किया जाता है। लेकिन जो बीज के थ्रू प्लांट ग्रो किए जाते हैं उनमें यही प्रॉब्लम रहती है कि हम उनमें आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि कौन सा मेल प्लांट है और कौन सा फीमेल प्लांट, क्योंकि फीमेल प्लांट के ऊपर ही जो है फ्रूटिंग आती है और मेल प्लांट जो है वो फ्रूटिंग नहीं करता। तो इसलिए आइडेंटिफाई करना मुश्किल होता है। जब तक वो पूरे ग्रो नहीं हो जाते और फ्रूटिंग जब तक चालू नहीं होती है तो हमें हमें पता नहीं चलता ये कौन सा प्लांट है। तो इसलिए कटिंग के थ्रू अगर आप लगाते हैं तो आसानी हो जाती है। हम फीमेल प्लांट की कटिंग ही का इस्तेमाल करते हैं उसको ग्रो करने के लिए और वो जल्दी ही दो से ढाई तीन महीने में हमें फ्रूटिंग देना शुरू कर देता है। Kundru की बेल जब भी लगाएं तो आप उसे एक अच्छा सा ढांचा तैयार करके दें जिसके ऊपर वो अच्छे से क्लाइंब कर सके और आपको फ्रूटिंग जो है आसानी से मिल सके। इसे इस तरह से जो नेट बना लें, थोड़ा सा अच्छा नेट बनाएं ताकि, क्योंकि छत के ऊपर जब हवाएं चलती है तो अक्सर ऐसे प्लांट्स जो हैं टूट जाते हैं, सेटिंग्स की टूट जाती है, ख़राब हो जाती है। Kundru के प्लांट्स लगाने के लिए जो आप मिट्टी का इस्तेमाल करें वो वेल ड्रेन होनी चाहिए और इसके अलावा न्यूट्रिएंट्स के साथ वो भरपूर होनी चाहिए। उसके लिए आप वर्मी कंपोस्ट या फिर काउडंग कंपोस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। भुरभुरी मिट्टी का ही इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि जो क्ले टाइप सॉइल होती है उसका आप इस्तेमाल ना करें और किसी भी हालत में आप इसकी मिट्टी में पानी का इकट्ठा ना होने दें, पानी को जमा ना होने दें, क्योंकि इसे पसंद नहीं है। वैसे तो ये काफ़ी हार्डी प्लांट है और अगर आप नए हैं गार्डनिंग में, बिगनर हैं गार्डनिंग में, तो आप इस प्लांट से स्टार्ट करें और इसे बारह महीने लगाया जा सकता है, सिवाय सर्दियों को अवॉइड करना पड़ेगा आपको जब बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही होती है, जाड़े का समय चल रहा होता है। उसके अलावा आप इसे कभी भी लगाएं तो आपको सक्सेस मिलेगी और आपको काफ़ी मोटिवेशन मिलेगी कि हम और आगे गार्डनिंग करेंगे, क्योंकि इसके जो फ्रूट्स हैं वो भी ढाई से तीन महीने में मिलना शुरू हो जाते हैं। वाटरिंग की बात करें तो इसे ज़्यादा वाटर की ज़रूरत नहीं होती है। इसे तभी आप वाटर करें जब इसकी ऊपर की जो सॉइल की लेयर है वो आपको सूखी दिखे। आप उसे एक इंच तक खोद के देख लें उंगली से ही, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अगर सूखी हुई है तो आप उसे वाटरिंग कर दें। kundru के प्लांट की बीमारियों की बात करें या किसी तरह के पेस्ट के अटैक की बात करें तो कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम आती नहीं है, लेकिन फिर भी आप प्रिकॉशन के तौर पर इसे हर 10-15 दिन के गैप पर आप एक बार नीम ऑयल का जो है छिड़काव कर दें तो ठीक रहता है। और हार्वेस्टिंग जब भी आप करें तो kundru को खींच के ना तोड़ें, इसे हमेशा आप किसी कटर के सहायता से या किसी टूल के सहायता से ही तोड़ें। तो चलिए आज मैं भी कुछ kundru जो है हार्वेस्ट कर लेता हूँ। kundru की हार्वेस्टिंग ऑलमोस्ट मैंने कर ली है और मैं चाहूँगा कि बाहर की सब्जियों का इस्तेमाल कम करते हुए आप भी अपने घर में इसी तरह से ऑर्गेनिक सब्जियाँ उगाएँ और अपनी फैमिली को खिलाएँ ताकि वो फिट और हेल्दी रहने में उनको मदद मिले। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक का बटन क्लिक करके नीचे कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ ज़रूर बताएँ और इसके अलावा मेरा जो चैनल है उसे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में गार्डनिंग करते हुए और तब तक के लिए धन्यवाद।